और हिंदु समाज के अपने भी कुछ प्रश्ण है, जैसे मंदिरों का प्रश्ण है. हिंदु समाज के मंदिरों की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन देश के हर भाग में अलग-अलग है. दक्षिन के प्राया सभी मंदिर सरकार के अधीन है. चोटे-चोटे मंदिर जो स्वतंद्र है वो उपिक्षित है बाकी भारत में कुछ मंदिर सरकार के अधिन है कुछ मंदिर भक्तों के अधिन है सरकार के अधिन भी कुछ मंदिर बहुत अच्छे चलते है बहुत सुन्दर साप सुत्रे, प्रिर्णा देने वाले भक्तों की मदद समाज की सेवा करने वाले सरकार के अधीन भी है और भक्तों के अधीन भी मंदिर बहुत अच्छल चल रहे दिल्ली का जंडे वाला मंदिर है अपने आप आसमे शेगाओ का मंदिर है भक्तों के अधीन है उत्तम चल रहे व्यवस्थित चल रहे पवित्र चल रहे हैं स्वच्छ चल रहे हैं और समाच की भी कई प्रकार से सेवा करते हैं ऐसे व्यवस्था पेंगे दुर्ष्टी से वैश्णोदीवी मंदिर सरकार नी लिया ठीक ठीक चल रहा है जगमोंजी थे वो श्रदालू थे इसलिए ठीक हो क्या प्रबंद्र लेकिन जहां ऐसा नहीं है वहां क्या हो रहा है कि लूट चल रही है मंदिरों की जमीन बिची गई मंदिर की संपत्ति हड़पी जाती है हिंदू मंदिरों की संपत्ति है हिंदू जिन पर जिनको हिंदू दिविद्यों पार श्रद्दा नहीं है उनके लिए लगाई जाती है हिंदू स्प्रीम कोट के निरने भी हैं सब प्रकार के हैं यह वी कहा है सुप्रीम कोट ने मंदिर के मालिक भगवान और कोई नहीं हो सकता पुजारी के सब करने के सरकार विवस्था उत्पन करने के लिए कुछ समय तक ले सकती है एक दो तीन वर्श उसके बाद वापस करना पड़े पिरनाई ये भी होना चाहिए हिंदू समाज मंदिरों को कैसे रखेगा हिंदू समाज की क्या वेवस्था है अपने मंदिरों को जैसे वो पहले समाज की जीवन के केंद्र हुआ करते थे वैसे चलाने का क्योंकि हिंदू समाज की श्रद्धा जगे हिंदू समाज का बल जगे हिंदू समाज के लोगों के आपत्यों का निवारण हो उनको शरद्धा मिले उनको सहरा मिले इस दुर्ष्टी से हिंदू समाज की ये जो सारी वेवस्था हैं आज भी है पतित हो गई है उनको ठीक करने के लिए हिंदू को जगाना पड़ेगा क्योंकि हिंदू समाज का ऐसा होना ही सारी बतों का आदार है